दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि सिर्फ कार्ड के डिटेल से विदाउट OTP आप पेमेंट कैसे विड्रॉ कर सकते हैं किसी भी कार्ड से, चाहे वो debit card हो या credit card हो। तो ये जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। दोस्तों, जो मैं ये मेथड बताने वाला हूँ वो सिर्फ अप्लाई होता है वीज़ा कार्ड पर। आपने देखा होगा कि जो भी आपको credit card या debit card मिलता है तो वो तीन कंपनी इंडिया में ज़्यादा चलन में है। एक वीज़ा कार्ड है, मास्टर कार्ड है और रूपे कार्ड है। तो ये जो ट्रिक इम्प्लीमेंट होता है वो होता है सिर्फ वीज़ा कार्ड पे। वीज़ा कार्ड पे आप जब भी इंटरनेशनल वेबसाइट्स पे शॉपिंग करते हो, चाहे नेमचीप हो गया या अलीबाबा हो गया। अलीबाबा वैसे इंडिया में बैन है, लेकिन लोग फिर भी अलग-अलग तरीके से उसको यूज़ कर लेते हैं। वीपीएन हो गया या बहुत सारे ऐसे मेथड हैं जिनको यूज़ करके अलीबाबा जैसे बड़े साइट्स को यूज़ कर लेते हैं। और नेमचीप के बारे में सबको पता है कि वो होस्टिंग और डोमेन प्रोवाइड करवाता है। तो इन वेबसाइट्स पे अगर आप सिर्फ कार्ड डिटेल भरते हो, कार्ड का नंबर, सीवीवी और एक्सपायरी डेट अगर आप भरते हो तो आपका पेमेंट डिडक्ट हो जाता है, आपको OTP की नीड नहीं पड़ती। तो ये मेरा प्रैक्टिकल नॉलेज जो मैंने खुद यूज़ किया हुआ है। तो अगर आपका कार्ड कहीं गुम हो जाता है तो सबसे पहले आप अपने कार्ड का इंटरनेशनल पेमेंट जो है वो बंद करवाएं या फिर कार्ड ही ब्लॉक करवा दें, वो बेटर रहता है ताकि आपका पेमेंट डिडक्ट ना हो। बहुत लोगों को लगता है यार कि मेरे पास फ़ोन है, OTP मेरे पास आएगा, तो बहुत सारे ऐसे वेबसाइट हैं जिन पे OTP नहीं आता और पेमेंट डिडक्ट हो जाता है। इसके अलावा जो वीज़ा में ही एक फैसिलिटी है, टैप का सिस्टम आपने देखा होगा कि टैप करते हैं और पेमेंट डिडक्ट हो जाता है। उसमें भी आपको OTP की नीड नहीं होती, उसमें तो credit card या debit card की डिटेल्स की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, बस आप टैप करो और पेमेंट डिडक्ट हो जाता है। तो इन दो कार्ड में ये आप इम्प्लीमेंट कर सकते हो कि विदाउट OTP आप जो है वो पेमेंट विड्रॉ कर सकते हैं या फिर यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप इस तरह की कार्ड यूज़ करते हैं वीज़ा के स्पेशली, तो आप अलर्ट रहें, क्योंकि आजकल बहुत सारे ऐसे फ्रॉड ऑलरेडी चल रहे हैं जो इनको यूज़ कर रहे हैं। मेरे पास बहुत सारे लोगों का एक बार मैसेज भी आया था कि राज भाई ऐसा ऐसा हो रहा है हमारे साथ। तो मुझे लगा कि इसके बारे में एक वीडियो ज़रूर बना, बनाना चाहिए जिससे लोग अलर्ट हो जाएं इसके बारे में। तो अगर आप भी कार्ड यूज़ करते हैं तो थोड़ा अलर्ट होके इन कार्ड्स को यूज़ करें। I hope कि आपको पूरा मेथड समझ में आ गया होगा कि विदाउट OTP कैसे विड्रॉ होता है अमाउंट किसी भी credit card या debit card से। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करें और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें।